रिवाडी से पूर्व विधायक रगु यादव के बेटे भाजपानेता स्रिजन यादव ने युवा पंचायत बुलाई। केंद्रिय मंत्री भूपेंद्र यादव के भतीजे स्रिजन यादव ने लोगसभा और विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए ताल्थो की। युवा जोडो अभ्यान के तहट बुलाई गई युवा पंचायत में बड़ी संख्या में पहुँचे युवाओं ने फूलमाला और पगली पहना कर युवा नेता स्रिजन यादव का जोड़दार स्वागत किया। इस युवा पंचायत के माध्यम से स्रिजन यादव ने लोकसभा और विधानसभा चुनाव लड़ने की दावेदारी जताई। इसी कड़ी में स्रिजन यादव का पार्टी के साथ अधिकादिक युवाओं को जोड़ने का अभ्यान और मजबूती से आगे बढ़ने लगा है। दक्षिनी हर्याना में अपने पिता के पुराने जनाधार का सहारा और युवाओं के प्रती अपनी निष्ठा को लेकर राजनीती में युवाओं की भागीदारी बढ़ाने के ये स्रिजन यादव का युवा पंचायत नाम की कार्यक्रम रविवार को रेवारी स्रिजन यादव ने बताया कि कार्यकरताओं से रायश मारी का रागामी दिनों में महिंद्रगर जिले की अटेली विधानसभा में भी युवा पंचायत आयोजित की जाएगी इस कार्यक्रम में युवाओं की बड़ी भागेदारी देखी और समसा में एक स्थानिय मुद् युवाओं के रोजगार वर राजनीती में आगे आने के अफसर देने का रहा। कि वह भाजपा के अनुशासित एवं समर्पित सदस्य हैं और पार्टी जहां जहां भी उनको जिम्मेवारी सौपेंगी वह उसको बखूवी निभाते रहेंगे। इस मौके पर स्रिजन यादव ने मीडिया से बात की और विभिन सवालों का बेबाकी से जवाब दिया। कि पुराने साथियों से मिलना और ज्यादा से ज्यादा युवाओं को जोड़ना बहुत रंग लाएगा। एक ऐसा व्रिक्ष होगा जो नकेवल सभी युवाओं को बिना जातिगत और सामाजिक भेदभाव के एक समान छाव देगा, बलकि समय आने पर फल भी देगा। इस मौके पर स्रिजन यादव के साथ मन्प्रिय यादव एडवोके, सेक्रेटरी, बार असोसियेशन, रेवाली, शिवचरन नेगी, भावेश वशिष्ट, जयवीर बीकानेर, सजन यादव, भागीरत मीरपूर, अनू, माजराशेराज, सुन्दर धारुहेडा, भगत कको गजेंदर रामगर, सतींदर गोयल, विने बंसल, मानसिंग धाकिया, हंसराज सालावास, बलराम छावरी बुल्ला, संदीप यादव, अजीत यादव, और दबलीवी प्रधान धारुहिडा, उम्प्रकाश नारंग, नब्दी पार्या आदियनेको युवा मौजूद रहे और सबसे खुशी की बात है, कम संक्या में ही सही, पर हमारी माता है, मैंने भी यहाँ, आज मौजूद हैं, इस से जादा खुशी की कोई बात हो नहीं सकती, मेरे लिए तो, आज दो है, तीन है, इस संक्या को बढ़ाते बढ़ाते हम और आगे ले जाएंगे, और मैंने तो आपका यहाँ पहुशने पर बहुत ही, मैं हाथ जोड़कर, दोनों हाथों से बहुत चुप्रिया करता है, जब हमने ये फैसला किया किया कि हम पूरे दक्षिन हर्याणा में जाएंगे, अपने युवा सातियों से मिलेंगे और समवाद करेंगे, क्योंकि बात खाली रिव जोदा से लेकर बावल में चांदुवास तक, कोई गाउधानी ऐसा नहीं रहा, जहां उनके पुराने संगर्श के साथी मौजूद आज भी ना हूँ, इस सिलसिले को आगे बढ़ाते वे हमने सोचा कि हम जाएंगे, ये जो पीडी तर पीडी रिष्टा चला आ रहा है, इ इस साल में जितने भी पार्टियां हैं, जितने भी नेता हैं, जितने भी नुमाइंदे हैं, वो सभी आप लोगों के बीच में आएंगे, मैं भी एक पार्टी में आस्ता रखता हूँ, मैं भी एक पार्टी का सदस्य हूँ, मैं भारतिये जनता पार्टी का एक अनुसाशि कारे करता हूँ और मैंने सन 2019 में मुख्य मंत्री मनोहर लाल खटर जी की अध्यक्षता में और मेरे बड़े राम भिलाज शर्मा जी की उनके मंच पर पार्टी की सदस्या ग्रहन की थी और 2019 से ही हमारी पहले चुनावों में ड्यूटी लगी हमने सारी अहिरवाल की जितनी भी अपने साथियों से मिले और जो बनपड़ा पार्टी के लिए हमने किया उसके बाद दूसरी ड्यूटी हमारी जहां लगी थी वो थी जन आशिरवात यात्रा जो गुडगाव से होती वी रिवाडी होते हुए अटेली नानुल होते हुए राजिस्तान में गई थी उसमें ह अंगलियों बेड़ किनों तो कम से कम 10 प्रोग्राम किये थे लेकर धारवेडा से जोना अवाज अबेजिंग चौक यादव समार अस्तल सिविल अस्पताल रामपुरा चौक वहां से आगे गोठड़ा गोठड़ा आगे कुंट और फिर नार्नोल में भी खटोटी मोड़ और भी किया था तो जहां भी पार्टी ने हमारी ड्यूटी लगाई है हमने उसे हमेशा ही भखू भी दिभाने का काम किया है पर मेरे ऐसे बहुत से साती हैं यहां भी मौजूद है जो जरूरी नहीं है जिस पार्टी में मेरी आस्ता है वो सी पार्टी में आस्ता रखते हो ऐसे साथ हैं जो इसी दूसरी पार्टी में रखते हैं ऐसे हैं जो किसी दीसरी में भी रखते हैं ऐसे भी हैं जो अपने आपको चुनावी राजनीती से तो दूर रखते हैं और सिरफ वोट तक अपने आपको स्रीमित रखते हैं तो ये जो हम युवा पंचायद कर रहे हैं इन सब को एक बंच पर लाने के लिए है हम सब जितने भी सातियां मौजूद हैं ये सब एक धागे से जुड़े हुए हैं वो धागा क्या है गुकंड विजेता क्या हुआ अतुरित क्या हुआ जिसने ना कभी आराम किया विगनों में रहे के काम किया वो धागा है रगुयादव और उनके साथियों का किया गया इस इनाखे के लिए संधर्च बिल्कुल बिल्कुल साथ मेरे बड़े हैं मैं बच्चमन से देखता है उनकी गोद में खेलकर वड़ा हुआ हूँ और इस पंचायद को हम अमने पिछले सप्ता अपने साथी चेतन है सचिन है क्रिशन है क्रिशन है क्रिशन आए गया क्येतन सचिन क्रिशन और उनके कई साती है उनके साथ बावल विदान सभा के चांदुवास गाव में पहला आगाज किया और आज गुड़ गाव लोकसभा की रिवाड़ी विदान सभा में यह दूसरी युवा पंचायत हो रही है और इसको आगे ले जाते हुए अब हम इ बेंदरगर से नारनोल नांगल चौधरी वापस आएंगे कोसली कोसली से पटोदी पटोदी से सोना सोना से बाच्चापूर और फिर गुड़गाओं और इस पूरी समापन के बाद एक बड़ी युवाओं की रैली करेंगे और उसमें एक नई राजनीती का एक नई पंचायत इसलिए है कि हम चाते हैं कि जो यह राजनीती है इसमें युवाओं की और भागेदारी बड़े उनको जो चुनाव के उनके मुद्दों का जिकर हो और चुनाव के बाद चो आने वाले पांच साल हैं उसमें भी उनकी बात की पहरी भी हो उनकी आवास की सुनवाई हो इसलिए ये संगठन काम कर रहा है मेरे को बहुत पीड़ा होती है मेरे को लगबग हर रोज अपने साथी मिलते हैं जिनको रोजगार चाहिए और पढ़े लिखे हैं पर रोजगार उपलब नहीं है फोन पे भी बात होती है उनके माता पिता का भी फोन आता है के भई पड़ा लिखा के काबिल कर दिया है बेटे को या बेटी को पर रोजगार नहीं मिल रहा इस बात में कोई दोरा ही नहीं कि हर्याना में जो आज की सरकार है भारते जंता भार्टी की सरकार है क्या वो पर्यापत है वो पर्यापत नहीं है पर ये भी बात सची है कि ये जो इलाका है हमारा दक्षिर हर्याणा का ये रोजगार की खान है या रोजगार बहुत उकलब्द है या सारे के सारे बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री भी है ज़रूरी नहीं मैं खाली सरकारी और उस्मे छोटा रोज़गार नहीं कोड़ा बहुत अच्छा अच्छा मेरे साति करता है। नौक्रियों की भुलंदी कोई जाना कई बड़ी बात नहीं है नहीं भड़ी जरूरी है। हम यह चाहते हैं, इस युवा बंचायद के मंचा है, जो बढ़ती दफ्तर खुले हुए हैं, इनको दुरुस्त किया जाए, गाओं-गाओं में नहीं, ब्लॉक के हिसाब से भी नए बढ़ती दफ्तर खुले, ताके एक दिशा दी जा सके, हम चाहते हैं कि स्कूल और कॉलिज से भी हमारा आवान रहेगा, ताके जो बच्चा स्कूल से कॉलेज की तरफ जा रहा है, उसे पताओं उसे किस दिशा में जाना है, अब दिखाए तु मेरे को क्रिशन, और जो कॉलेज से रोजगार ढूनना चाहता है, उसे पताओं कि क्या-क्या रोजगार के अफसर उपल राजनीती के जो पुरानी चलियारी राजनीती है, इसके माईने बदलने होंगे, यह जो वोट है, यह बड़ा कीमती होता है, पर इसमें एक मज़ेदार बात है, यह सबका एक है, बड़े का, चोटे का, गाओं का, शहर का, महिला का, पुरुष का, स्वस्त का, दिव्यां क अच्छे का, बुरे का, सबका एक है, इसमें सब बराबर है, वो जमाना गया जब राजा राणी की कोक से पैदा होता था, अब तो नेता मत पेटी के गर्व से निकलता है, उसे आप बनाते हैं, और यह जो हिंदुस्तान है, हमारा देश है, यह एक युवा देश है मेज भ इस तीज साल है, तो सोब युवा बना भी सकता है और युवा बेगाड भी साकता है, यह बात समझने की ज़रूरत है, और अंसराज भाई बेटे हैं, बल्वान भाई बेटे हैं, शीश्पाल explains की भाई मेरे महेश है निनेश है, लालचंध है और मेरत से छोटे भी है और द पर जुकती नहीं जवानिया और रुकती नहीं रवानिया तलवार की धार पर इतिहास हमेशा बनता है जो मेरे साथी जो मेरे युवा साथी राजनीती में चुक हैं उनको में कहना चातों कि भाई एक तो पहले आपको देखना पड़ेगा कि आपको किस तरह की राजनीती करनी है कि आपको किस तरह partido करनी है क्योंकि कोई भी party आपको MLA बना सकती है M P Bना सकती है वार्शत भी बना सकती है और चेर्मैन में परसाब आपको नेता तो आपके लाके के लोग आपके साथ Lok आपकी जनता और उनका प्यार ही बना सकता है मैं भी पार्टी में हूँ, मै ने पहले खा एles? खूब निष्टा से काम करता हूँ और पार्टी आगे भी जहा जिनमेवारी लगाएगी. खूब निष्टा से ही काम करूँगा. पर उसके साथ-साथ, मैं आपकी चिन्ता भी करता हूँ. क्योंकि मैं इस इलाखे का रिड़ी हूँ इस इलाखे ने मेरे पिता को जितना प्यार दिया मेरे पिता को जितना सम्मान दिया मुझे नहीं लगता कभी किसी और को दिया है इस इलाखे के लोगों ने कंदे से कंदा मिला कर कदम से कदम मिला कर उस संगर्ष में हिस्सा लिया है इस इलाके के हक, हिस्से और हिसाब की लड़ाई लड़ी है और मैं उन सब का रिड़ी हूँ वो बात हो चाहे रिवाडी जिला बनाने की कमल अंकल ने सारी बाते बताई हैं जब लोग कहते थे रिवाडी जिना बनने लाएगी नहीं है तुम्हारा तब रिवाडी को चिला बनाया था जो आज भी सहूलियत मिलती है लोगों को कही दूर दुराज जाना पड़ता था बात हो रीजनल सेंटर की जब रीजनल सेंटर खुला था जो आज या हमारे भागी रत्वा फिनेश के गाउं में यूनिवस्टी है मीरपुर यूनिवस्टी है वो जब आया था तब बात यह ही थी हर साल इसमें चार सप्जेक्ट होंगे और ये अगले चार से पांथ साल में उनिवस्टी का धरजा मिलेगा उसके बाद बने रीजनल सेंटर सिसार और सिसार और सिसार एक बन गया गुरू जमवेश्वर यूनिवस्टी एक बन गया ताउदिविलाल यूनिवस्टी वो वैसे का वैसा ही रहा तो मतलब इनों ने धाई दशा किस इलाके के युवाओं को अपने ही घर में उच्छा पाने के हक से वन्चित रखा इससे जादा शरम की कोई बात हो नहीं सकती अब यूँ तो मैं आज बहुता लगा दूँ 25 जाल बात तो अपने आपी फल्दे ही देगा बात तो पेज़ अलापूर्ती की नहरी पानी योजना लेके आये थे जिस पे तहट बाकी पूरा हीरवाल में भी अगले और और नहरी पानी योजना है बनी है उस नेरीपानी योजना की वज़े से इस रिवाडी की पेजलापूर्टी होती है नहीं तो रिवाडी स्र्कुल्रा रोड के भार नहीं बढ़ सकता था मैं तो यहाँ पीछे आशन सिटी में यही रहतो यही घर है मेरा पीछे यही पानी नहीं है हम रिवाडी तक ले आये पर यह उसे शहर और द्यात में नहीं ले जा पाए मेरे सातिय परशाद मुझे पता निया है नहीं संसिटी में रहते हैं वह कागली तोर पर इसकी लड़ाई भी लड़ रहे हैं और हम इस पे जल्दी कुछ करेंगे भी सीएम साब से भी मिलेंगे और जो भी हो सकता है वो परियास होगा ही इसके बाद अगर बात हो तो उस वक्त के मुख्या मंत्री रिवाडी मेरी आकर दाओ तुला राम शहीदी दिवस की छुट्टी को भी खारिश कर गए थे और अब शब्द भी कह के गए थे रगुया था वो पहला आदमी था जिसने विदान सबा में हवाज उठाई और उस छुट्टी को बहाल कराया और इस इलाखे को इस इलाखे की शहादत को वो सम्मान वापस दिलाया मसानी बराज पूरा कराया था कि भी साभी के पानी से बढ़ना है वसानी बराज इसलिए पूरा कराया था कि हर साल आप देखते होगे अगले साल भी मौनसून आईगा दियान रखना दिल्ली रोती है वो कहती है और बार आजाएगी खत्रे के निजान से पानी उपर गया कोई बचाओ हिंदुस्तान में हर जाके नहरी पानी जो है वो नहरों के जरीए बनाई कई नहरों के जरीए ले जाया जाते है कुर्शेतर का ब्रहमसवर हो यामरिसर का गोल्टन टेमपल हो वही नहरे बनाकर वो पानी इस बराज में लाना था वही पानी इस बराज में लाना था ताके इस इलाके में जलसतर उपरों खेती अच्छी हो पक्षी आते हैं सुल्टानपूर तक उन्होंने पट्टा तो लिखवाए नहीं हो यहां जील बन जाती है कि कुछ सिस्टम होता तो यहां भी आते हैं यहां से रोज आती रहा हैं क्या आले वही बहुत लेट आया है आजा आजा अज मैं अजहा हमने रिवाडी विधानसभा आपनी दूसरी युवा-पनचायत की है पिश्ले सब्ता हमने बावल में पहली उवा-पनचायत की ती और इस सिलसिले को आगे बढ़ाते वे हम खाली रिवाडी बावल 네ए खाली रिवाडी जिला कि हम इसे महंदढ़कश जिले में बिले जाएंगे इसका मकसद यह है और उसको साती उस से संवाथ करना एक संगटन रहा है बहूत बड़ा संगटन रहा है उनके साथ ूने उन्होंने मिलके इस उसलाक के लिए आख इसाब की आवाज उठाई उसला पनाने से लेकर यह जो आज यूनिवस्ट्री बनी है इसका रीजनल सेंटर खुलवाना मसानी बराज पूरा कराना इस इलाके की शहादत को सम्मान दिलाना अहीर मेजिमेश्मेंट का मुद्दा उठाना ऐसे अनेकों मुद्दे हैं जो उन्होंने उठाएते कुछ पूरे हो चुके ह कुछ अभी आदे अधूरे हैं और कुछ को हम अब शुरुआत करके उनकी यूवाओं की भागेदारी राजनीती में कैसे बढ़े इस पर समवाद करने के लिए निकले हैं और हमारे संगठन में बहुत यूवा जुड़ चुके हैं बाकी साती हर रोज मेर से संपर्क में र या इस इलावे के हमारे जो बुजर्ग हैं बड़े हैं वो किसी राजनीतिक त्रश्ट भूमी से आए पार्टी लाइन से हटकर भी उनके लिए उनकी सुविधा के लिए जो भी परियास करना पड़े वो हम लोग करेंगे और यही इस पंचायत का उद्देश्य रहे रहे सब ये तो मैंने कहा अभी वी कि मैं पार्टी का अनुसाशित एक कारे करता हूँ बाकी तो जितने भी लोग है सब पार्टी में किसी ना किसी के पास कोई पद है मैं तो काम बी कारे करता कि हैसियत से करता हूँ और वो जहां भी हमारी डूटी लगी लेके दोजार उनिस से आज तक हमने और हमारे साथियों ने बकू भी निभाई है तो ये तो पार्टी बताएगी कि कौन सा चुनाव लड़ना है बाकी हमने सदा चुनावी राजनीती को देखा है समझा है तो चुनाव जरूर सब भाज्चिया ही जो परनाली है जिस तरीके से भाजपा एक परिवार की तरह काम करती है उससे मैं प्रभावित था मेरे अपने वड़े भी भाजपा में राम बिलाज जी हो या और भी कई लोग है वो पार्टी में जो रगुयादव के संगर्ष के साथ ही रहे हैं लेकि जी सब एक खली व्यक्ति की बात नहीं है रगुयादव अपने आत में व्यक्तितव है जो भी व्यक्ति वो भले किसी पार्टी से आता हो कहीं से भी आता है जो इस इस इलाके की पीडाओं को समझता है उस हर व्यक्ति में वो भले किसी पार्टी का हो किसी फिरिष्ट भूमी से आता हो वो किसी विरादनी से है उस सब में रगुयादव बसता है और रगुयादव जैसा बोलने वाला व्यक्ति सची बात तो यह है अब आप मेरे से सारी बाते कैमरे पे बुलवाद होगे वेसा व्यक्ति किसी पार्टी को चाहिए नई जो व्यक्ति आकर वो ङहते है आच…… जिये आएगा फिर यह पानी भी आएगा रोजगार भी मांगेगा हिसाब भी मांगेगा तहुत विरोत की बात ने मैं तो अपने यूआ पंचायत की आपको बता रहा हूं मैं पार्टी में हूँ, मैं पार्टी का अनुसाशित सिपाई हूँ, पार्टी के लिए काम करता हूँ, पर मैं अपने लोगों की चिंता भी करता हूँ, मेरे को अपने लोगों की चिंता करने से तो कोई नहीं रोग सकता, मैं बोलू भी ना, भाई बोलेगे तभी तो बात ब सब रगू जी और उनके साथियों ने सदा हर्याना के हिस्से के पानी की लड़ाई लड़ी है और एस्वायल का मुद्दा कि एक ऐसा मुद्दा है जो बहुत लंबे समय से चले आ रहा है इसका तो जब निवारण होगा तब होगा यह तो सरकारों के हाथ में जिसके हाथ में कलम है यह तो वही कर सकता है पर जो रगू जी कहते हैं कि इस परदेश में इतना पानी अभी भी उपलब्द है कि कहीं सेम हो रही है कहीं सूखा है अगर उस पानी का समान नहीं समुचित बटवारा भी कर दिया जाए तो हर खेत की प्यास बढ़ाई जा सकती ह यहां के विदायक हो या ना हो कोई खास फरक पड़ता नहीं यह तो वही काम है जो कोई तीसरा भी होता कोई चौथा भी होता तो भी हो जाते बात तो तब बनती है काम तो उसे माना जाता है जिसका फायदा इमिजेट आज आज आपके लोगों को पहुँचे और वो पीड सन 89 के बाद सन 90 के बाद के बहुठा हुठ एज हुक है कि विदायक तो हुआ है कि तो फ्सका नाम रहा है रगुआदव इस्तीफा दिया यогन गलती नहीं ती इस्तिफा दिया ही लोगों के हख इस्से के लिए था इस्तिफा दिया था रोजगार के लिए और यह कहके दिया था कि मैं जा रहा हूं और अपने जैसे दस लेके आऊंगा वह दिक्कत यह हुई कि वह दस नहीं मिले पर वो संगर्श तो जारी रहा और खाली MPML ने बनना राजनीती नहीं होती नेता बनना अपने लोगों की अवाज उठाना अपने लोगों के मुद्दे उठाना उनकी पीड़ा को बया करना ताके दिल्ली और चंडिगड दोनों की बंचायतों में वो मुद्दे गूंजे उ उनकी सुनवाई हो यह जरूरी है हम भी इसी राजनीती को देखके राजनीती में आयों इसी थरे की राजनीती पर चलने का पर्यास रहेगा अब सरीज नियादर अपने युवा टीम तयार करें तयार नहीं करतें साब तयार है मेरे राप तो मैने बताये गोद बलावा से कर डूंडा हेडा तक और अकोदा से लेकर जाबुआ तक कोई घानी ऐसा नहीं जहां मेरे पिता के पुराने साथी ना हो और वो रिष्टा पीडी तर पीडी चला रहा है पहले दादा थे फिर उनके बेटे आप उनके बेटे हैं आज भी सब साथी उसी दिल से जुड़े ह और सब एक मिलकर संगर्ज कर रहे हैं और आप देखने जाईए अभी तो बावल में किया था आपने देखा होगा आज रिवाडी में किया है आपने देखा है जब हम आगे आगे जाएंगे तो कारवा कैसे बढ़ेगा तो अभी आगे क्या प्र अभी युवा पंचायते कर लेंगे क्या करना है कैसे आगे बढ़ना है चुराल वड़ने का मन भी तुना तो लड़ना के साथ अगर बीजे पिटिकर नहीं देती है तो बात की बात है मैं तो यह क्या रहा हूं पूरी निष्ठा से करूंगा जहां जूटी लगाएगी बख्फू भी करूंगा और मैं नहीं मेरे सारे साथ ही मेरे साथ मिलकर करते हैं